कर दोस्तों किट कैट चॉकलेट बच्चे पर शौक से खाते ही ये किट कैट चॉकलेट फैट्री में कैसे त्याज होती है देखिए इस वीडियो में किट कैट चॉकलेट बनाने के लिए तमाम हुष्जाने सियत के असूलों को मदे नजर रखते हुए इसको त्यार किया जाता है किट कैट चोकलेट को लेसले कॉंपनी ही तियार करती है किट कैट को बनाने के लिए सबसे पहले बड़े बड़े टेंक में चोकलेट को स्टोर किया जाता है देखिये ये चोकलेट टेंक रूम है यहाँ पर दो किसम की चोकलेट मुझूद है दूद चोकलेट और स्फेड चोकलेट टेंक में मुझूद चोकलेट कुछ इस तरह की है दोस्तो चोकलेट टेंक रूम बहुत ही गरम है इस कमरे में दर्चा हरारत दूसरे आम कमरों के मुकाबले में ज्यादा है क्योंकि इस कमरे में हीट चोकलेट के बिगलनी की वज़ा से है बहुत से पाइप टेंक से जिड़े हुए है जो इन पाइपों के जरिए चोकलेट को नेक्स्ट प्रोसेस के लिए आगे की तरह भेजा जाता है अब चोकलेट को क्रंची बराने के लिए वेफर का इस्तावाल किया जाता है वेफर को सख्त करने के लिए इसे ठंडा किया जाता है एक रबोट तैयार सुदा वेफर को कुछ इस तरह से खड़ा करता है रबोट वेफर को एहत्याद और खुबसुटी से सजा देता है तो उस्तो रबोट काम को एको वेप और तेजी से सरिजान देता है इस तरह से मकमल होने वाले वेफर को फिर लेच्ट प्रोसेस बेग मूंतेकल किया जाता है ये तमाम प्रोसेस रबोट ही के जरीए कंप्लेट किया जाता है उसको किट कैट को मूल्ड करने के लिए ये साचा इस्तमाल किया जाता है चोकलेट किट कैट को ढालने के लिए इस मशीन में डाला जाता है अब चोकलेट में वेफर को डाला जाता है इसके बाद वेफर पर उपर से दबाओ डाला जाएगा सत्वा की सभाई करके इट कैट की नीचे की सत्वा को खत्म करके उपर से चोकलेट डाला जाता है अब इस मशीन से इजाफी चोकलेट को हता कर क्रिट कैट की नीटली सता को खतम किया जाता है चोकलेट को सख्त करने के लिए इसे ठंडा किया जाएगा दोस्तों इसके बाद आता है चोकलेट की पैकिंग का मरहला तैयार क्रिट कैट को एक एक करके पैक किया जाता है चोकलेट को इस कमरे में कम दर्जा हरारत पर रखा गिया है ताके ये पिगल ना सके क्वालिटी चेक करने के लिए एक्सरी एक्सपेंशन मुएना करने वाले आलाग और कैमरों का इस्तमाल किया जाता है ताकि सार्फीन को पहुंचाई जाने वाली मुस्लूवाद को अच्छी तरह से जाज़ परताल की जा सके यहां पर मिशीन चोकले को आटो मेटक गिंदी करके बैग में भरती है कार्ड किट कैट को कार्ड बोर्ड बॉक्सेज में पैक किया जाता है रबोर्ड पैक सिदा बॉक्सेज को अपने आर्म से एक जगा पर जमा करता है तो इसमें तैयार किट कैट की तरसील फैक्टी से कुछ इस तरह की जाती है किंटीनर हमें लोड करके मार्कीट में भेजा जाता है जो हम बाद में लजीज किट कैट को खरीद कर बड़े मज़े से खाते है तोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी पॉमेंस बक्स में मुझे जरूर बताईएगा ऐसी ही जबदस्ट मशीनों की वीडियो देखने के लिए चैनल को सिब्सक्राइब कर दो वीडियो को शेयर और लाइक करना मत भूलिएगा जोस्तों मैं आपको मिलता हूँ अगली वीडियो में तब तक अपना और अपने प्यारों का रखिये बहुत सारा ख्याल और मुझे देजिए इजाज़त बहुत सब्सक्राइब कर दो